आज बीति आयो किस दस्यों से इनके अप्सरों से गलंबी वारता हुए राज के लगबग सभी विभावत के संदर में अभी उने चर्चाएं की कि आपकी कुझे आपकी की तरफ से आपको अप्लब होगा लेकिता मोटी तोर पर हमने वापकी को अपनी बाते रखी है कि इस राज से देश चलता है इस राज से भारत सरकार को सबसे अधिक आंदनी होती है वहां के लोगों के स्थिति बहुत अच्छी नहीं है इसके लिए कहीं न कहीं संसाधनों कहवा सकता है और संसाधन बुटाने को लेकर के सारी सक्तिय लगभग के इंदर सरकार के पास है हमने जो अधिकार है वो कैसे मिलेगा नहीं मिलेगा अब तो केंदर सरकार ही तै करता है लेकिन फिर भी हम अपनी हग की बात जरूर उनके समझ रखें और जो कुछ केंदर सरकार देती है उनमें भी राज सरकारों को विस्वास में ना लेकर के कारी होता है तो इसका क्या बुरा परिणाम करता है जैसे कोईला कंपनी के द्वारा हमारा लाख करोड़ों रुपय का बताया वो हमें नहीं मिलता है केंदर सरकार देश के प्रधार मुंतर जी बोलते हैं सभी को हम आवाद देंगे कि लेकिन अभी भी हमारे साड़े आठ लाख लोगों का जितका सर्वे करके रिपोग दिया हुआ है वो भी आवन करने हो रहा उसके से का जो हमें वित्त शाहिता चाहिए वो नहीं प्राफ्ट पराज इसके अलावा खाज सुरक्षादिनियम के तहट सभी गरीबों को अनाज देना सर्गार का दायत है और चुकि जार्खन राज का सबसे बिच्ड़ा राजों में से एक है जहां गरीब मर्दूर तप्टे के लोग ज्यादा हुआस करते हैं राज सरकार ने अतरिक बीस लाख राज सरकार बना कर जो बचे वे गरीब है उनको अनाज देने का जो योजना बनाया है और उस योजना के तहट जो एफसी आई से हम अनाज लेना चाहते हैं लेकिन एफसी आई राज सरकारों को अनाज नहीं दे रहे हैं हमें भी नहीं मिल रहा है अब नतीजा हो रहा है कि हम उत्तुले बजार में महिए दारफ़ पर राज कहितर गरीब हो बहारा है हमारे साथ भी ये घटा घटी है और हमें जानकारी मिली है कई और राजियों में भी एफसी आई या राज है इंजे भी ये एक काफी चिंदा का बिस है उसके साथ साथ इस तरीके से केंदर सरकार जीलों में अस्पिताल खुलने का नीड़ने लेती है और अस्पिताल आधो अजोरे बनकर पजार मंत्री से उठाटन करा लिया जाता है उस समें तो कोई सवाज नहीं होता है लेकिन उठाटन के उफ्राग सुदूर वरति छित्रे में जब मेडिकल कॉलेज की परिकलपना की जाती है या खोली जाती है कि इतना असान बिल्डिंग बनाना है थेका टेंडर देना असान है लेकिन उसका संचालन उतना ही कठीन होता है इसी लिए हमने अग्रा किया है कि केंदर सरकार स्वाज राज में स्वाज स्विरा मजबूत हो इसके लिए इस तरीकी योजनाओं को चैन करने के लिए सबसे पहले या राज सरकार को इसकी स्वाधता दी जाए कि यह अस्पताल कहां खुले कहां चलेगा नए तो इन गरामी छेद्रों में कोई भी फेकल्टी जाने को तयार लिए उधारन के तौर पर आपने खुदी देखा है दस साल से अधिक हो चले है राज को एंस जैसा मेडिकल कॉलेज स्विक्रित हुआ है और आज वो एंस ओपीडी से उपर आगे नहीं चल पाया है तो कमवेश यह इस्तिती इन मेडिकल कॉलेजों की भी होगी है तो यह सारे कुछ महत्कून बाते हमें बताई है बाकी चिजह आपको प्याडी से या विदिवत रूप से उप्याप को बहुत सारी चिजह है गंगा डिवर विशिन से संबदित बाते भी है बोरस राइट एक्ष को भी लेकर बात है हमारे जो बहिला गल्यान से संबदित बाते हैं कई सारी बाते हैं अब तो राजसरकार अपनी बाते अपनी पूरी बाते आज निती आयोक के समझ रखी है और लिखीत रूप से भी निती आयोक के समझ को बलत कराई अपने राजस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना न भूलें